अगर आपने U I D A I self service update portal से अपने आधार कार्ड को अपडेट किया है तो वहाँ पर आपको एट डिजिट का जो U R N number दिया जाता है वो किस प्रकार से आप उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं, क्योंकि वेबसाइट में चौदह डिजिट का U R N number demand किया जाता है। एट डिजिट के U R N number से आप चौदह डिजिट का U R N number किस प्रकार से बनाएंगे, आज की इस वीडियो में मैं पूरा प्रोसीजर बताने वाला हूं। सो हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं chandrabhan chakrawarty, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल tech revenue. चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों जब आप लोग सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल से अपने आधार कार्ड को अपडेट करते हैं और अपना पेमेंट करते हैं, पेमेंट करने के बाद जो आपके सामने रिसिप्ट जनरेट होती है वो एक्नॉलेजमेंट नंबर की फ़ी स्लिप इस प्रकार की होती है। यहाँ पर आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर स्लिप और ऑनलाइन डेमोग्राफिक अपडेट का यहाँ पर आपको स्लिप जनरेट की जाती है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो एप्लीकेंट होता है जिसका भी आप लोग आधार अपडेट करते हैं तो यहाँ पर उसका आधार नंबर होता है। अब यहाँ पर आता है नेक्स्ट में U R N number जो कि अपडेट रिक्वेस्ट नंबर होता है। तो ये जो नंबर होता है ये आठ ही डिजिट का दिया होता है, ये एट डिजिट का होता है। जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये रिसिप्ट है मेरे पे, तो six seven eight nine five two seven four. अब ये जो नंबर है ये एट डिजिट का है, नीचे इनवॉइस नंबर दिया हुआ है, तो ये इनवॉइस नंबर है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पेड अमाउंट, यहाँ पर डेट और करेक्शन जो भी आप करेंगे तो करेक्शन आपको यहाँ पर शो करेगा। जैसे कि एग्जिस्टिंग हमने यहाँ पर डेट रिक्वेस्ट की थी और डेट ऑफ बर्थ चेंज करने के लिए, तो जैसे कि एग्जिस्टिंग डेट ऑफ बर्थ इनकी इकतीस सात दो हज़ार छः है और इन्होंने चेंज कराया है इकतीस सात दो हज़ार सात में। तो अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आती है, एक्चुअली में होता क्या है कि ये जो नंबर जनरेट करता है U R N number ये जनरेट करता है एट डिजिट का, बट आपको मैं वेबसाइट में लेके चलता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ U I D A I S S U P, इसके बाद जब मैं इंटर प्रेस करूँगा तो ये जो फर्स्ट वेबसाइट आती है आधार कार्ड की सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल की, तो जब आप लोग यहाँ पर जाएंगे यहाँ पर आपको जब एक देखने को मिलेगा चेक अपडेट स्टेटस, जो आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप लोग टू टाइप से अपने आधार कार्ड का स्टेटस चेक कर सकते हैं। एस आर एन नंबर जो कि होता है, तो एस आर एन नंबर तो टेन डिजिट का होता है। यहाँ पर U R N number की हम बात करें, अपडेट रिक्वेस्ट नंबर जो कि हमारी इस फीस स्लिप में दिया हुआ है, इंक्लूड हुआ है यहाँ पे, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर क्लियरली मेंशन्ड है fourteen digit U R N number. अब हमारे पास तो यहाँ पर एट डिजिट का U R N number, हम इसे फोर्टीन डिजिट में कैसे कन्वर्ट करेंगे। अगर मैं इस एट डिजिट के नंबर को यहाँ से कॉपी करता हूँ सिंपली और यहाँ पर लाके अगर मैं इसे पेस्ट करता हूँ तो ये इनवैलिड ही बताएगा उसे, या फिर ये पेस्ट हो नहीं रहा है। तो चलिए हम इनपुट देते हैं सड़सठ नवासी बावन चौहत्तर।
तो हम यहाँ पर देते हैं सड़सठ नवासी बावन चौहत्तर। अब देखिए ये फिर भी बता रहा है please enter fourteen digit U R N number. तो ये इसको किस प्रकार से बनाना है, इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर इनपुट देना है। फॉर एग्जांपल जैसे कि ये आधार नंबर है, तो यहाँ पर हम ये आधार नंबर पहले इनपुट करते हैं सत्तर संतानवे। इसके बाद अब आपको यहाँ पर U R N number जो देना है, ये जो आपका U R N number eight digit का है, इसके पहले चौदह डिजिट का आपको बनाने के लिए छः जीरो यहाँ पर ऐड कर देने हैं। तो चलिए हम यहाँ पर सिक्स डिजिट जो है जीरो के ऐड करते हैं, तो one two three four five six add किए। इसके बाद अब आपको इस एक्नॉलेजमेंट नंबर को लिखना है, तो यहाँ पर हम लिखते हैं इसे six seven eight nine five two seven four, six seven eight nine five two seven four. ये आपका फोर्टीन डिजिट का हो गया। तो आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ग्रीन मार्क देखने को मिल जाएगा। इसके बाद अब आपको नीचे कैप्चा फिलअप करना है, तो चलिए हम यहाँ पर ये कैप्चा भी फिलअप करते हैं। और कैप्चा फिलअप करने के बाद यहाँ पर चेक स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो ये आपकी एरर अब शो नहीं करेगा। तो यहाँ पर देखिए your detail are yet to be verified by U I D A I, please check after a few days. कहने का मतलब ये है कि आपकी जो डिटेल है वो अंडर प्रोसेसिंग है, U I D A I से अभी तक वेरीफाइड नहीं की गई है, कुछ दिनों के बाद इसे चेक करेंगे। तो इस प्रकार से आप अपने U R N number को एट डिजिट में कन्वर्ट कर सकते हैं आगे सिक्स जीरो ऐड करके। इस प्रकार से आप इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं।
सो गाइस, ये थी आज की वीडियो। आज की इस वीडियो में आपने जाना कि U R N number से किस प्रकार आप अपना स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।